Dear students welcome. अभी पिछले क्लास में आ, हमने क्या सीखा है टाइप्स ऑफ क्वाड्रिलेटरल के बारे में, यानी जो 9th class का जो चैप्टर है Quadrilaterals Mathematics में, उसमें क्या हमने सीखा है, उसमें टाइप्स ऑफ क्वाड्रिलेटरल्स के बारे में हमने जानकारी हासिल की है। और एक प्रॉपर्टी है that is angle sum property of a quadrilateral, यानी एंगल सम जो है क्वाड्रिलेटरल का वो क्या होता है उसके बारे में हमने जानकारी हासिल की है। तो इस चैप्टर में जिसके बारे में ज़्यादा हमें वहाँ पे डिटेल्स दी गई है वो है पैरेललोग्राम। पैरेललोग्राम के बारे में आपको पहले से ही पता है कि पैरेललोग्राम क्या है। मैं फिर से आपको याद दिलाऊंगा, यहाँ पे ये जो शेप आपको नज़र आ रही है यहाँ पे है, ये एक पैरेललोग्राम है। तो इस पैरेललोग्राम में बहुत सारे प्रॉपर्टीज़ है, तो आज हम उन प्रॉपर्टीज़ के बारे में जानकारी हासिल करने जा रहे हैं। बिल्कुल आप अपनी नोटबुक निकाल के रखिएगा, पेन आपके हाथ में होगा और बिल्कुल आप मेरे साथ जो मैं करूंगा बिल्कुल आप भी उसी तरीके से आप करेंगे, तो थोड़ा आपको कुछ हेल्प होगा यहाँ पे। जहाँ पर भी आपको प्रॉब्लम होगी तो आप कोशिश करेंगे इंशाल्लाह वो प्रॉब्लम भी दूर हो जाएगी। सबसे पहली प्रॉब्लम जो है, पहली प्रॉपर्टी जो है पैरेललोग्राम की, यहाँ से एक रफ फिगर में ड्रा कर रहा हूँ ताकि कोई परेशानी नहीं होगी आपको। And we name this parallelogram A B C D. तो अभी तक हमने क्या जानकारी हासिल की थी about the parallelogram? Parallelogram is a quadrilateral in which opposite pair of sides are parallel. इतना ही हमने, क्योंकि this is the sufficient definition, यही सफिशिएंट डेफिनेशन है एक पैरेललोग्राम के बारे में। तो पैरेललोग्राम एक क्वाड्रिलेटरल है जिसमें अपोजिट पेयर ऑफ साइड्स जो होते हैं वो पैरेलल होते हैं। तो अगर आपको कोई क्वाड्रिलेटरल मिलेगा ऐसा जिसमें ये प्रॉपर्टीज है तो आप बिल्कुल बखूबी इसको पैरेललोग्राम के नाम से जान सकते हैं, कह सकते हैं। तो सबसे पहले प्रॉपर्टीज जो है, the diagonal divides the parallelogram into two congruent triangles. जो पहली प्रॉपर्टी है कि अगर आप कोई भी डायगोनल इसमें ड्रा करेंगे, for example let us draw a diagonal from A to C. You know the diagonal divided this parallelogram ABCD into two triangles, triangle ADC and triangle CAB. These are now two triangles. So as per the rule ये कहता है कि ये जो दो ट्रायंगल्स बने हैं these are congruent triangles, these are congruent triangles. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम ये प्रैक्टिकली चेक करेंगे कि whether these are congruent triangles or not. तो आप यहां पे आप देखेंगे, आप यहां पे आप देखेंगे इस तरीके से, ये जो मेरे हाथ में इस वक्त जो फिगर है, बिल्कुल आपको अंदाजा हुआ होगा कि this is a parallelogram. Is it? Yes, it is a parallelogram.
तो ये एक परलोग्राम है। परलोग्राम में ये जो यहाँ पे कट है ये इसका मैन लॉन्गर डायगोनल है, मैंने यहाँ से इसको कट करके रखा है। तो कट करके अब मैंने, अब चूंकि कट जब किया है इसको तो ये दो ट्रायंगल्स में बट गया है। तो अब मैंने देखना है कि क्या ये ऊपर वाली ट्रायंगल जो है ये इसके कॉन्ग्रुएंट है कि नहीं। तो आपको पता है जब हमने दो चीज आ, आपके हाथ में है तो आपको ये जांचना है कि whether the two things are congruent और not. So what can you do, you have to simply try to if they superimpose each other, यानी एक के ऊपर आप एक रखेंगे और देखेंगे कि क्या ये एक दूसरे को सुपर इंपोज कर रहे हैं कि नहीं। तो इस तरीके से मैं क्या कर रहा हूं, मैं भी एक तरीका यहां पे कर रहा हूं, इस तरीके से आप देख लीजिएगा, आपको सिर्फ एक ही नजर आ रही होगी, राइट, मुझे भी एक ही नजर आ रही है। तो आप यहां से देखेंगे आपको भी सिर्फ एक ही नजर आएगी। So in this way we have observed practically that the diagonal of a parallelogram divide the parallelogram into two congruent triangles. अब मसला है कि इसको हम कैसे प्रूव करेंगे। This was the practical part. इसको आप घर पे भी कर सकते हैं आराम से। आप एक चार्ट लाइए, उस पर एक परलोग्राम आप ड्रा कीजिए, परलोग्राम ड्रा कीजिए, उसमें एक डायगोनल ड्रा कीजिए, फिर उसको आप कट कीजिए, छोटी सीजर से आप इसको कट करेंगे तो जो दो ट्रायंगल्स आपको मिलेंगे उनको आप सुपर इंपोज करने की कोशिश कीजिए। आप देखिए सुपर इंपोजिशन से क्या वो सुपर इंपोज कर रहे हैं एक दूसरे को। अगर कर रहे हैं तो आपको खुद भी पता चलेगा कि नहीं, really these are the congruent triangles. लेकिन वो आपका होगा प्रैक्टिकल पार्ट, उसमें आपका प्रैक्टिकल आपको मतलब पूरी जानकारी मिलेगी कि नहीं, वो श्योरिटी होगी आपको। लेकिन अगर आपको यही क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, you have to show that these two triangles are congruent, तो how can you, क्योंकि कॉन्ग्रुएंट्स के बारे में हमने पहले से ही जानकारी हासिल है। ट्रायंगल जब चैप्टर हमने पढ़ा था उसमें कॉन्ग्रुएंट्स के बारे में हमने कॉन्ग्रुएंस रूल्स जो है, कॉन्ग्रुएंस क्राइटेरिया जो है, उनके बारे में भी जानकारी हासिल की है। वो चीज़ हमें यहाँ पे काम आएगी, उसकी मदद से आज हम ये देखेंगे कि ये दो ट्रायंगल्स क्या कॉन्ग्रुएंट है या नहीं। क्योंकि ये कॉन्ग्रुएंट है, अभी हमने प्रैक्टिकली भी चेक किया है। तो क्या लिखेंगे हम यहाँ पे, हम लिखेंगे in triangle A D C, A D C and दूसरी ट्रायंगल जो है C C B A, triangle C B A, ये दो ट्रायंगल्स हैं। तो अगर आप इनमें देखेंगे ये क्या है, A B C D is a parallelogram, इतना ही हमें पता है ना, ये is a parallelogram. तो परलोग्राम में क्या है, अगर आप देखेंगे यहां पे ये वाला एंगल जो है, ये वाला, या आप सिंपल यानी परलोग्राम जो है ये ए बी साइड जो है it is a parallel to D C, is it, बिल्कुल ये पैरेलल टू डी सी है। तो यहां पे जो एंगल्स है इसको मैं नाम वन दे रहा हूं, इस एंगल का नाम टू दे रहा हूं, इसका नाम थ्री दे रहा हूं, इसका नाम फोर दे रहा हूं, क्योंकि ये परलोग्राम है, A B is parallel to D C and A D is parallel to B C. मेरे पास एक फिगर है, आप इसको गौर से देख लीजिएगा, शायद ये आपको हेल्प करेगी। ये बिल्कुल एक परलोग्राम यहां पे ड्रा किया हुआ है, इसी तरीके से यहां पे एक डायगोनल है, तो मैंने दूसरा अब दूसरी तरीके से ड्रा किया, ऐसे ड्रा किया, इसमें कोई हर्ज नहीं है, आप ऐसे भी कर सकते हो। तो आप ऐसे इसको देख सकते हैं। तो अगर आप देखेंगे यहां पे ये जो एंगल वन है ये एंगल फोर के बराबर है, क्यों एंगल वन? क्योंकि ये जो अगर आप देखेंगे इस तरीके से ए बी जो पैरेलल है ये डी सी के पैरेलल है, तो यहां पर ये बन गया ट्रांसवर्सल। फिर आपको याद होगा इससे पहले आपने लाइंस एंड एंगल्स में जो पढ़ा है, when two lines parallel lines are intersected by a transversal the alternate angles are equal. तो इसमें आप देखेंगे, अगर आप देखेंगे A B is parallel to D C, angle one and angle four these are alternate angles, तो आप लिख सकते हैं angle one is equal to angle four. तो सिमिलरली अगर आप देखेंगे angle three is equal to angle two, क्यों? यानी ये वाला एंगल हम यहां पे लिखेंगे, ये थ्री एंगल जो है ये यहां पे फोर के बराबर है, क्योंकि A D A D is parallel to B C and this is the transversal, यानी इसको आप उल्टा करेंगे। बिल्कुल आप आ, पूरा इसको देखने के लिए आप ऐसे इसी तरीके से एक आप परलोग्राम ड्रा कीजिए, उसमें एक डायगोनल ड्रा कीजिए, तो आपको खुद ब खुद पता चलेगा। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं एंगल वन और यहां पे हम लिख सकते हैं angle three is equal to angle two. अब ये जो दोनों एंगल्स है इनको हम लिख सकते हैं alternate angles, alternate alternate angles लिख सकते हैं, और साथ में आप लिख सकते हैं A B parallel to D C and A D A D is parallel to B C. तो ये चीजें लाजमी है। तो अब हमारे पास क्या है, इन दो ट्रायंगल्स में दो दो एंगल्स तो बराबर है, और ये जो ए सी है, ए सी जो है वो दोनों ट्रायंगल्स का साइड है, इसे कॉमन साइड है इनका, तो हम इसको कॉमन साइड लिख सकते हैं। अब देखिए इन दो ट्रायंगल्स में तीन चीज बराबर है, एक तो दो एंगल्स है, एंगल वन और एंगल थ्री, एंगल फोर और एंगल टू के बराबर है, और जो इसका साइड साथ में जो साइड है वो भी कॉमन है, कॉमन का मतलब है बराबर। तो इसका मतलब है ये जो दो ट्रायंगल्स है ये कॉन्ग्रुएंट है, तो हम कह सकते हैं triangle A D C is congruent to triangle C B A under what rule? Angle side angle rule के तहत ये कॉन्ग्रुएंट है, यानी एंगल साइड एंगल रूल के तहत। जब दो ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट है तो इसका मतलब है हर कोई पार्ट इनका बराबर है। लेकिन हमने क्या प्रूव करना था, हमने यही प्रूव करना था कि जो डायगोनल है, diagonal divides the parallelogram into two congruent triangles. So we have proved this. Simply we have proved. So this was one of the properties that we have proved and we have also observed it practically. Now there is one more property, that is opposite sides are equal and conversely. For example, if you have a parallelogram, अगर आपके पास एक पैरेललोग्राम है, मिसाल के तौर पर आपके पास ऐसा पैरेललोग्राम है, इसमें जो अपोजिट साइड्स होते हैं, इसमें क्या हमने हमने ये प्रूव करना है कि these are equal, यानी अपोजिट साइड्स। अभी तक क्या आपको पता है, अपोजिट साइड्स जो है वो पैरेलल होते हैं। अभी तक आपको पता है कि पैरेललोग्राम में जो अपोजिट साइड्स होते हैं वो पैरेलल होते हैं, लेकिन अब हमने ये चीज भी प्रूव करना है कि अगर वो पैरेलल होते हैं तो फिर इक्वल भी होने चाहिए। तो इस चीज को हम कैसे प्रूव करेंगे? बिल्कुल आप इसको इजीली प्रूव कर सकते हैं। अगर आपके पास एक मॉडल है, आप एक थ्रेड उठाएगा और थ्रेड से आप इस साइड को मेजर कीजिए और यहां पे या आप रूलर से मेजर कर सकते हैं, आपको लगेगा कि ये बराबर बिल्कुल बराबर है। इसी तरीके से इन दो साइड्स को आप मेजर करेंगे तो उस तरीके से भी आपको पता चलेगा कि these two side, these opposite sides in a parallelogram are equal, यानी पैरेलल के अलावा वो इक्वल भी होते हैं। लेकिन यहाँ पे हम कैसे इसको प्रूव करेंगे, मुझे अब इसमें कुछ करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर आप देखेंगे आपने इसको प्रूव किया है। अभी आपने क्या किया है, अभी हमने यहाँ पे ये जो दो ट्रायंगल्स हैं ये हमने साबित किया है प्रैक्टिकली भी और थ्योरेटिकली भी कि ये कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स है। जब ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट होते हैं तो उनके जो कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट्स होते हैं वो इक्वल होते हैं। तो हम इसी को यहां पे लिखेंगे। अगर हम हमने क्या प्रूव करना है, हमने ये प्रूव करना है कि A B is equal to D C. अभी तक ये पैरेलल था, अभी हमने ये दिखाना है कि A B is parallel to D C. हम क्या लिखेंगे यहां पे, since triangle A D C is congruent to triangle C B A. ये कॉन्ग्रुएंट है क्योंकि किस तरीके से कॉन्ग्रुएंट है वो हमने प्रूव किया है। तो इसका मतलब है ए बी जो साइड है, this implies A B जो साइड है is equal to C D के बराबर है। क्यों? क्योंकि these are the corresponding parts of congruent triangles. तो इसी तरीके से अगर आप बी सी को देखेंगे, B C is equal to A D, B C is equal to, तो यहां पे आप लिख सकते हैं corresponding parts of congruent triangles, आप लिख सकते हैं इसको। This is the reason why we are saying these are equal. तो इस तरीके से बी सी जब ए डी के बराबर है तो इसका मतलब है ये तो पहले पैरेलल थे, अब ये इक्वल भी है। तो A B is equal to D C, पहले ये पैरेलल ही थे, हमें पता था ये पैरेलल थे, लेकिन अब हमें पता चला कि ये इक्वल भी है। तो what we have learn now, the opposite sides of a parallelogram are equal as well as parallel to each other. तो ये दूसरी प्रॉपर्टी थी। और कन्वर्सली, इसका कन्वर्स भी है। कन्वर्सली का मतलब है अगर आपके पास एक क्वाड्रिलेटरल है, अगर आपके पास एक पैरेललोग्राम है, तो पैरेललोग्राम में अगर आपके पास अपोजिट साइड्स जो है वो इक्वल है तो इसका मतलब वो पैरेलल भी होंगे, इसका मतलब है वो पैरेलल भी होंगे। तो इसी तरीके से आप इसको कर सकते हैं। जब आपको उसके लिए आप खुद करेंगे, मैं आपको सिर्फ यहां से हिंट दे रहा हूं। इसी तरीके से आप एक पैरेललोग्राम ड्रा कीजिए और एक डायगोनल ड्रा करेंगे आप। तो डायगोनल ड्रा करने के बाद आपको ये चीज दिखाना है, आपको ये दिया गया है कि डीसी ये साइड जो है ये डीसी ए बी के बराबर है और एडी जो है बीसी के बराबर है। तो आपने ये चीज दिखाना है DC is parallel to AB. तो सिंपली आप क्या करेंगे, जब डायगोनल ड्रा करेंगे तो यहां पर आपको ये साइड इस साइड के बराबर है, ये कॉमन साइड है, तो ये साइड इस साइड के बराबर है। तो इस तरीके से ये दोनों ट्रायंगल जो है कॉन्ग्रुएंट है आपस में। जब ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट है तो कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट्स इक्वल है, तो ये एंगल आपका एंगल वन एंगल फोर के बराबर होगा फिर आपका। तो एंगल वन जब एंगल फोर के बराबर होगा तो these are alternate angles. जब अल्टरनेट एंगल्स बराबर होते हैं तो इसका मतलब है लाइंस का लाजमी पैरेलल होना है। तो similarly angle two is equal to angle three, this implies AD is parallel to BC. तो इस तरीके से आप इस कन्वर्स पार्ट को भी प्रूव कर सकते हैं। मैं आप पर यह छोड़ रहा हूं, आप इसको ट्राई कीजिए। अगर फिर भी आपको कोई डिफिकल्टी आ रही है तो आप अपने टीचर से कंटैक्ट कीजिए, वो आपको हेल्प करेगा उस बारे में। फिर।
तो अब उसके बाद और एक प्रॉपर्टी है, that is the opposite angles are equal and the adjacent angles are supplementary. Yes, in a parallelogram, एक पैरेललोग्राम अगर आपके पास है उसमें जो अपोजिट एंगल्स होते हैं, जैसे मैं आपको यहां पे दिखाऊं, ये एक पैरेललोग्राम हमारे पास है, this very angle is opposite to this very angle और this very angle is opposite to this very angle. तो ये एंगल्स आपस में बराबर होते हैं, जो अपोजिट एंगल्स होते हैं ये बराबर होते हैं आपस में। कितना कितना होता है इनका मेजर वो तो पता नहीं है, लेकिन बराबर होते हैं। जितना ये एंगल होगा उतना ही यही एंगल होगा, जितना मेजरमेंट इस एंगल का होगा उतना ही मेजरमेंट इस एंगल का भी होगा। तो इस तरीके से हमने इसको अब प्रूव भी करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम एक मॉडल के जरिए देखेंगे practically whether these are the opposite angles are equal or not. तो हमारे पास एक मॉडल है, यहां पे आप देख रहे हैं, बिल्कुल आप इसको घर में भी बना सकते हैं, ऐसे आप बना सकते हैं इसको घर में चार्ट पेपर का इस्तेमाल करके, या आप कार्डबोर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं, या प्लाईवुड का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिस जो आपकी मर्जी है। तो यहां पे क्या है, A B C D is a parallelogram. तो A B C D is a parallelogram, यहां पे चार एंगल्स है, ये वाला एंगल, ये angle B, angle C and angle D. तो angle B is opposite to angle D. तो हमने क्या प्रूव करना है, हमने प्रूव करना है कि एंगल बी एंगल डी के बराबर होना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, यहां से हम ये जो स्ट्रिप है, आ, हम ये जो स्ट्रिप है, इस वाले स्ट्रिप जो है, ये स्ट्रिप एंगल डी की जो स्ट्रिप है इसको हम उठाएंगे। अगर इसके जगह पे ये फिट हुआ है तो इसका मतलब है ये बराबर है। तो इसको हम फिलहाल यहां से मूव कर रहे हैं। तो ये वाली स्ट्रिप हम ला रहे हैं यहां से, ये वाले हम देखेंगे क्या ये फिट हो रही है, बिल्कुल आप देखेंगे। और इसको हम यहां से उठा रहे हैं, इसको हम देखेंगे यहां पे फिट हो रही है। इस तरीके से हमें ये पता चला है कि ये एंगल जो है ये इस एंगल के बराबर है, यानी these are opposite angles, these are equal. तो अब आप देखेंगे इन दो जो अपोजिट एंगल्स बाकी जो हमारे पास रह गए इनको भी आप चेक कीजिए। इसको उठाइए आप, फिलहाल आप इस, इस साइड में रखिए, इसको उठाइए आप, इसको यहां पे देखिए आप, आप देखिए बिल्कुल फिट हो रहा है। इसको आप उठाइए, क्या यहां पे फिट होगा? डेफिनेटली जब वहां का यहां पे फिट होगा तो यहां का भी वहां पे वहां पे फिट होगा। तो इस तरीके से we have observed it practically that opposite angles in a parallelogram are equal. Now we have to prove it. We have to, तो कैसे हम प्रूव करेंगे? उसके बाद जो एडजेसेंट एंगल्स की बात है वो हम उसके बाद करेंगे। सबसे पहले we are going to prove that opposite angles in a parallelogram are equal. तो कैसे हम करेंगे? तो यही यही, यही जो है, अभी हम क्या करेंगे, यहां पे यहां पे यही फिगर मैं यूज करूंगा, इसी फिगर का इस्तेमाल करके हम इस चीज को प्रूव करेंगे। यहां पे आप देखेंगे यहां, क्योंकि अभी हमने प्रूव किया है triangle A D C is congruent to triangle A B C, right, we have proved it. So यहां पे हम लिखेंगे we know that triangle A D C is congruent to triangle A B C. जब ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट है तो कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट्स जो है वो इक्वल होते हैं। इसका मतलब है एंगल बी जो है इसका कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट जो है एंगल डी है। So this implies angle B is equal to angle D, क्योंकि this is corresponding part of congruent triangles. So angle B when is equal to angle D, but these are the opposite, one pair of opposite angles in the parallelogram ABCD. तो एक पेयर हमें पता चला, we have proved that this pair of opposite angles in this parallelogram, uh, in a parallelogram is equal. Now we have to simply prove that angle A is equal to angle C. So how can we prove that? We know that this triangle is congruent to this triangle and angle 1 is equal to angle 4. तो हम यहां पे लिख सकते हैं angle 1 is equal to angle 4. और इसी तरीके से अगर आप देखेंगे एंगल 2 किसके बराबर है, एंगल 3 के बराबर है। Angle 2 is equal to angle 3, क्योंकि ये कौन से हैं, हम यहां पे लिख सकते हैं A B is parallel to D C because A B is parallel to D C and A D is parallel to B and A D is parallel to D C, sorry B C, A D is parallel to B C. अगर ये चीज, ये, ये एंगल 1 जो है ये एंगल 4 के बराबर है, एंगल 2 जो है एंगल 3 के बराबर है। अगर हम इसको यहां पे जोड़ेंगे यानी ऐड करेंगे हम एंगल 1 प्लस एंगल 2, तो ये बराबर होगा एंगल 4 प्लस एंगल 3 के बराबर होगा। ये होगा कि नहीं? बिल्कुल डेफिनेटली होगा, क्योंकि जब दो चीजें आपस में बराबर होते हैं इनका सम भी आपस में बराबर होगा। तो एंगल 1 प्लस 2 जो है ये कंप्लीटली एंगल ए बनता है। सो this implies, यहां पे हम लिखेंगे angle A is equal to angle 4 plus 3 जो है, this makes angle C. So we have proved angle A is equal to angle C. This is another pair of opposite angles in the parallelogram ABCD. So in this way we have proved that the opposite angles in a parallelogram are equal. Now what remains there? There remains we have to prove the adjacent pairs are supplementary. यानी एडजेसेंट पेयर्स का मतलब क्या है? अगर आपके पास ये पैरेललोग्राम है, इसको आप देखिए, ये वाला एंगल जो है इसका जो अपोजिट एंगल था ये एंगल था, लेकिन इस एंगल का जो एडजेसेंट एंगल होगा ये भी इसका एडजेसेंट एंगल है और ये भी इसका एडजेसेंट एंगल है। इसका मतलब है आप इसका कोई भी एडजेसेंट एंगल आप ले सकते हैं। अगर इनको आप ऐड करेंगे, इस और इस एंगल को आप ऐड करेंगे, इसका सम होना चाहिए सप्लीमेंट्री मीन्स 180 डिग्री। या इन दो को आप ऐड करेंगे, इन दो को, इन दो को आप ऐड करेंगे तो इनका सम भी 180 डिग्री होना चाहिए। यानी कोई भी दो आप लीजिए जो आपस में जो अपोजिट ना हो, तो इसका मतलब है उसका सम 180 डिग्री आना चाहिए। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए हम पहले एक प्रैक्टिकल करेंगे। यहाँ पे प्रैक्टिकल करने के बाद हम देखेंगे कि क्या वाकई ये बराबर है कि नहीं है। फिलहाल मैं ये जो मेरे पास मॉडल है इसको अभी हमने इस पर ये प्रूव किया था जो अपोजिट एंगल्स है वो बराबर है। तो अभी हम क्या प्रूव करने जा रहे हैं कि Adjacent angles are supplementary. फिर भी आपने अपनी जगह पे ये एंगल जो है अपने अपनी जगह पे आया है। तो अब हम क्या कर रहे हैं, चलो हम ये ये दो प्रूव कर रहे हैं। ये दो जो एंगल्स है ये एडजेसेंट एंगल्स है, इनको हम प्रूव करने जा रहे हैं कि इनका जो सम है 180 डिग्री। तो कैसे प्रूव करेंगे, यहां पे आपको पता है ये जो बीच में जो स्पेस है इसमें लिखा है 180 डिग्री। तो आपको पता है ना कि एक लाइन पे जो आप एंगल्स, जितने भी आप एंगल्स ड्रा कर सकते हैं एक पॉइंट पे, तो उनका जो सम होता है वो 180 डिग्री होता है। तो हम यही करेंगे, यहां पे हम ऐसा करेंगे, इस वाले एंगल को हम उठाएंगे यहां पे रखेंगे, इसको हम यहां पे रखेंगे। तो अब यहां पे इसका जो एडजेसेंट एंगल है यहां पे रखेंगे, तो हम यहां पे ऑब्जर्व करेंगे कि क्या है, आप खुद भी देख सकते हैं। तो इस तरीके से these the sum of these two angles is 180 degree. तो ये भी प्रूव हुआ है। तो अगर आप देखेंगे इनका, चूंकि इनका भी 180 डिग्री होगा, क्योंकि अभी हमने इससे पहले प्रूव किया है the sum of the four angles is 360 degree. जब दो 180 रहा तो ये दो भी 180 रहे। लेकिन अब मसला है कि क्या इन दो का सम 180 डिग्री होगा कि नहीं। चलो इनको भी हम चेक करते हैं। फिलहाल ये जो एंगल है इसको हम यहां पे फिट कर रहे हैं, और ये वाला एंगल जो है इसका, इसकी जो स्ट्रिप है वो ये है, और इसको हम यहां पे कोशिश करेंगे। आप देखेंगे यहां पे बिल्कुल ये भी फिट हो रहे हैं। तो इस तरीके से इनका भी सम जो है वो 180 डिग्री ही है। तो in this way we have observed practically the sum of adjacent any two adjacent angles in a parallelogram is 180 degree. Now we have to prove it, we need to prove it theoretically, because tomorrow in the examination you need to write it theoretically. वहां पर आपको प्रैक्टिकली शायद नहीं पूछा जाएगा। प्रैक्टिकल इसलिए है क्योंकि आपको इससे कंक्रीटली समझ आएगा ये प्रैक्टिकल करने से। लेकिन मेरी गुजारिश आपसे है, बिल्कुल आप इसको घर पे कीजिएगा। आप ये सब मॉडल जो है जो मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ, क्योंकि इस वक्त आप मेरे साथ नहीं हो सकते हैं, तो लेकिन आप कोशिश करेंगे अपने घर पे बैठे हुए ये सब मॉडल्स आप बनाएंगे। तो इनसे क्या होगा, इनसे आपकी जो नॉलेज है वो बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगी। So now we are going to prove the sum of adjust any two adjacent angles in a parallelogram is supplementary. So let us name this parallelogram PQRS. So uh, we have proved a lot of uh, a number of properties of the parallelogram. So this is now property. तो हम ये प्रूव कर रहे हैं, सपोज हमने ये चीज प्रूव करना है, ये वाला एंगल जो ये वाला एंगल है, ये इन दो का सम जो है वो 180 डिग्री है। तो इसी तरीके से मैं ये पेयर प्रूव करूंगा तो आप आगे बाकी पेयर्स खुद प्रूव कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, यहां पे इस साइड को मैं प्रोड्यूस करूंगा, आगे तक थोड़ा फॉरवर्ड करूंगा, क्योंकि जब आगे फॉरवर्ड किया है इसको तो यहां पे और एक एंगल हमारे पास एग्जिस्ट हुआ है। तो आपको पता है, आपको पता है PQRS is a parallelogram, right? तो it means PS is parallel to QR, right? तो it means SR is the transversal. तो ट्रांसवर्सल जब दो पैरेलल लाइंस को इंटरसेक्ट करता है तो वहां पर कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स बनते हैं, अल्टरनेट एंगल्स बनते हैं। तो अगर आप देखेंगे इस एंगल को हम नाम देंगे एंगल वन, इसको हम नाम देंगे एंगल टू, इसका हम नाम देंगे एंगल थ्री। तो अगर आप यहां पे देखेंगे बिल्कुल इसको फार्मूले आप खुद लिखेंगे, मैं आपको सिर्फ यहाँ पे हेल्प करने की कोशिश कर रहा हूँ, आप बाकी आप जानते हो अच्छी तरह से, आप करेंगे इसको इंशाल्लाह। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे angle one is equal to angle three, angle one जो है ये एंगल थ्री के बराबर, क्योंकि P S is parallel to Q R and S R is transverse. तो यहां पर आप लिखेंगे P S is parallel to Q R, ये चीज आप इसको साथ में लिखेंगे। अब आपको पता है angle two plus angle three, आप मुझे बताएंगे ये किसके बराबर है? बिल्कुल आपने सही सोचा, ये एंगल टू और एंगल थ्री जो है ये लीनियर पेयर है, यानी एक ही लाइन पे एक पॉइंट पे जो एंगल्स बनते हैं उनका जो सम होता है 180 डिग्री, तो ये 180 डिग्री के बराबर है लीनियर पेयर। लेकिन यहां पे आपको लगा है कि एंगल थ्री जो है वो एंगल वन के बराबर है, इसलिए हम यहां पे जो एंगल थ्री है इसके इसको हम रिप्लेस करेंगे एंगल वन से। So this implies angle two plus angle one is equal to 180 degree. तो angle one plus angle two is equal to 100, यही हमने प्रूव करना था। So how easy it was, कोई परेशानी नहीं है। आप इसी तरीके से बाकी पेयर्स जो होंगे उसको आप प्रूव कर सकते हैं। जैसे अगर आपने प्रूव करना होगा ये एंगल टू और साहब यहां पे एंगल फोर है, इसको प्रूव करना होगा, आप इस लाइन को आगे ले जाइए और यहां पे जो एंगल बनेगा आपका वो इसके कॉरस्पॉन्डिंग एंगल होगा। तो इस तरीके से एंगल टू और फोर आप हासिल कर सकते हैं कि इनका जो सम है दैट इज 180 डिग्री। तो इस तरीके से हमने ये प्रूव किया है कि opposite angles of a parallelogram are equal, opposite angles of a parallelogram are equal and sum of the adjacent angles are uh, sum of the adjacent angles of uh, any pair of adjacent angles in a parallelogram is also 180 degree. Now there is one more property, that is the property, fourth property is diagonal of a parallelogram, diagonals of a parallelogram bisect each other. So what is the property actually? अगर आपके पास एक पैरेललोग्राम है, ये मेरे पास एक एग्जाम्पल है, ये आपके पास एक पैरेललोग्राम है, यहां पर जो दो, दो डायगोनल्स ड्रा किए हुए हैं, these diagonals intersect at this very point. तो ये चीज हमने प्रूव करना है कि ये जो डायगोनल्स है ये आपस में जहां पर इंटरसेक्ट करते हैं ये बराबर इंटरसेक्ट करते हैं, यानी हर किसी को आप एक एक दूसरे को आधा आधा करते हैं, तो इसीलिए हम कहते हैं बाइसेक्ट ईच अदर। तो इसके लिए मेरे पास एक सिंपल सा मॉडल है, आप भी इसको बना सकते हैं, अपने घर पे बना सकते हैं। आप सिंपली एक वुडन पीस लाइए, उसमें एक पैरेललोग्राम, बिल्कुल आप उसको पैरेललोग्राम की सूरत में आप उसको काटिए, तो फिर जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट होगा डायगोनल्स का, उसमें आप एक छेद कीजिए, वहां पे थ्रेड उसको लगाइए वहां पे, तो फिर आप थ्रेड से चेक कर सकते हैं कि वेदर उसमें जो अपोजिट पेयर ऑफ साइड्स ये जो डायगोनल्स जो है क्या वो बाइसेक्ट हो रहे हैं या नहीं हो रहे। तो चलो हम यहाँ पे मैं ट्राई कर रहा हूँ, ये यहाँ पे इंटरसेक्टिंग पॉइंट पे थ्रेड बंधा हुआ है, तो यहाँ पे क्या करें, यहाँ पे ऐसे ट्राई करें, तो फिलहाल ये यहाँ तक आ रहा है। अब इसको मैं यहाँ तक ले रहा हूँ, आप देखिए खुद ही, तो इसका मतलब है ये जो डायगोनल है ये बिल्कुल बाइसेक्ट हो रहा है। अब चूंकि हमने ये वाला भी प्रूव करना है तो क्या करेंगे हम, यहां पे हम ले जाएंगे यहां तक, यहां तक इसको मेजर करेंगे। अब यहां से इसको उठाए आप, आप यहां तक ले जाइए इसको, आप देखिए खुद ही बिल्कुल इस तरीके से हमने ऑब्जर्व किया है कि ये जो डायगोनल्स होते हैं एक रोम्बस, एक पैरेललोग्राम में, ये आपस में एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। तो अब ये था practical part of the problem, यानी अभी हमने प्रैक्टिकली ऑब्जर्व किया है कि इसमें जो, जो ये डायगोनल्स है ये बाइसेक्ट करते हैं। तो इसी तरीके से अगर आप चाहेंगे यही टेक्निक इस्तेमाल आप करेंगे, आप एक थ्रेड ला सकते हैं, थ्रेड आप यहां पे बांध सकते हैं, तो ये वाला साइड जो है ये आप मेजर कर सकते हैं, तो ये इसके बराबर आपको मिलेगा और ये वाला साइड जो है ये आपको इसके बराबर मिले, मिलेगा। तो इसके बाद जो इसका रहता है थ्योरेटिकल पार्ट, वो हम इंशाल्लाह जो नेक्स्ट क्लास होगा उस नेक्स्ट क्लास में इसका जो थ्योरेटिकल पार्ट होगा, यानी how to prove that the diagonals in a parallelogram bisect each other. तब तक के लिए खुदा हाफिज, थैंक यू।